अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग ठीक होंगे। तो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं कि मेरे पास आज एक नॉर्मल नॉर्मल साइज़ का कुर्ता मौजूद है, जिसकी बाकी स्टिचिंग तो मैंने मुकम्मल कर ली है, लेकिन इस कमीज़ की अभी फ़िनिशिंग मुकम्मल नहीं हुई। ये आप देख सकते हैं, ये ऊपर से तो बिल्कुल स्टिच हो चुका है, लेकिन इसके चाक और दामन अभी इनकम्प्लीट है, यानी इनकी तरपाई नहीं हुई। तो आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में कमीज़ की फ़िनिशिंग करने का तरीका सिखाऊंगी। तो चलें हम शुरू करते हैं। जी दोस्तों, ये मेरे पास दामन की उल्टी साइड मौजूद है। सबसे पहले हम जब तरपाई के लिए कमीज़ के कपड़े को fold करते हैं तो damun ko fold करेंगे सबसे पहले और फिर बाद में chalk ko fold करेंगे। तो ये आप देख सकते हैं कि मुझे यहाँ तक इस कपड़े को fold kerna है और मैं इस तरह से इसको अपने हाथों की मदद से सेट करते हुए fold करूँगी और फिर इसके ऊपर इस्त्री कर लूँगी इसको अच्छे से। बिल्कुल मैं उसी हिसाब से इसको fold करूँगी जहाँ तक मेरी लेस आई हुई है, ताकि टिशू भी कवर हो जाए। ये आप देख सकते हैं मैंने इसको अच्छे से fold कर लिया है। इसी तरीके से अब मैं इसकी बैक साइड के damun ko fold करूँगी और उसके बाद हम चाकों की फोल्डिंग करेंगे। नाज़रीन, फ्रंट साइड के दामन की फोल्डिंग करने के बाद मैंने बैक साइड के दामन को भी अच्छे से इस्त्री की मदद से fold कर लिया है, बिल्कुल उसी के फ्रंट साइड के बराबर रखते हुए, ताकि पिछली साइड कम या ज़्यादा ना हो। अब मैं इसके चाकों की फोल्डिंग करूँगी। ऊपर से हम हिप का जहाँ पे हमारी स्टिचिंग आई हुई है उससे अंदाज़ा लगाते हुए सीधा बिल्कुल इसको fold करेंगे। जितना हमें दामन तैयार चाहिए उसी हिसाब से हम इसको fold करेंगे और बाद में इसको प्रेस करेंगे। ये देखें, इस तरह से इसको प्रेस करने के बाद मैं इसकी इसी लाइन के अंदाज़ा इसी लाइन का अंदाज़ा लगाते हुए फ्रंट साइड को भी fold कर लूँगी। ये देखें, अपने हाथों की मदद से इसको पहले सेट करें और फिर इसको प्रेस कर लें अच्छे से।
इस तरह से एक तह बिठाने के बाद मैं इसको जितनी चौड़ी मुझे तरपाई चाहिए उतना चौड़ा इसको मैं दोबारा से fold करूँगी। ये देखें, ये तकरीबन मैं एक इंच चौड़ा fold कर रही हूँ क्योंकि चौड़ी तरपाई अच्छी लगती है। दोस्तों, इसी मेथड को फॉलो करते हुए हम अपने चारों साइडों को अच्छे से fold कर लेंगे और फिर इसकी तरपाई करेंगे। जी नाज़रीन, तो जैसा कि आप देख सकते हैं कि फ्रंट और बैक साइड के दामन की फोल्डिंग के बाद हम लोगों ने चाकों की फोल्डिंग की और इस तरह की मदद से इनको अच्छी तरीके से बिठा लिया। इसी तरह अब हम इसकी चाकों की तरपाई कर लेंगे जो तय हमने बिठाई है उसके उसके साथ साथ। अगर हम इस तरीके से इसको प्रेस कर लेते हैं तो हमारे पास एक तह मौजूद आ जाती है जिसके पा जिसकी मदद से हम बहुत अच्छे तरीके से तरपाई कर सकते हैं और हमें दिक्कत नहीं होती। तो ये था हमारा आज का लेसन। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियोस पसंद आती हैं तो इन्हें लाइक और शेयर ज़रूर किया करें। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। अल्लाह हाफिज़।